मिस्री कहते हैं, वादी नील का पानी जो एक बार पी ले, नील दोबारा उसे बुलाता है। ehram misr में दाखिला आसान है, ehram के अंदर जाना बहुत खौफनाक है। अगर आप डरते हैं अंधेरे से, बंद कमरों से, सदियों पर मोहित मौत की महक से, तो आप ehram misr के अंदर नहीं जा सकते। अंदर जाने के शौकीन बहुत थे, दाखिले के बाद ऊपर तक नहीं गए। ऊपर से सदियों की पुरानी बास अच्छे अच्छों को पागल कर देते हैं। सुरंग खत्म होने पर आप फ़िरौन के चैम्बर में दाखिल होते हैं। एक छोटा सा स्याह पत्थर वाली दीवारों का कमरा। ये ehram फ़िरौन खोफो ने तमीर करवाया था। गीज़ा में तीनों ehram में ये सबसे बड़ा है। इस कमरे में पत्थर की सिलों के दरमियान मम्मी दरियाफत हुई थी, लेकिन वो खोफो की नहीं है। खोफो की मम्मी अब तक दरियाफत नहीं हो सकी। ehram misr की ठंडी स्याह दीवारों में एक जबरदस्त एनर्जी है, हाथ लगाने से महसूस होती है। पढ़े लिखे मिस्री कहते हैं ये जगह कदीम misr में इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फील्ड थी। यहाँ रात को खंजर रखें तो सुबह तक तेज हो जाता है, गोश्त रखें तो सूख जाता है। मिस्री ehram के अंदर जाने से घबराते हैं, सियाह भी घबराते हैं, सही घबराते हैं। साढ़े चार हजार साल पहले की तारीखें जहाँ दीवारों पर अजनबी जबान में लिखी हों, घबराना बनता है। ये कैसे लोग थे, अजीब लेकिन अजीमुल शान। नील का रुख मोड़ दिया, रास्ते बना लिए, टनों वजनी पत्थरों को उठा उठा कर ऊपर ले जाते रहे। फिजिक्स एस्ट्रोलॉजी के माहिर, जब सब तस्कीर कर लिया तो खुदा बन बैठे, लेकिन खुदा ने बताया कि खुदा तो बस एक ही है, हय्यो व कयूम, जिसे मौत नहीं आती। उन खुदाओं को मौत आ गई और ऐसे अमराज से कि आज तक ये खुदा सुन लें तो शर्मिंदा हो जाएं। कोई दांतों के मर्ज से मरा, कोई अंतड़ियों की बीमारी से, कोई सिर्फ सर दर्द से। ज्यादातर की औसत उम्र 30 से 60 साल के दरमियान रही। जब शाही मुर्दे को ममीफाई किया जाता था तो जिस्म के अंदर से खाली कर दिए जाते थे, नाक के जरिए दिमाग खींच लेते थे, सीना काट कर दिल रख लेते थे, आंतों की जगह कपड़े लपेट देते थे। अल्लाह तुझसे हम हर पल माफी मांगते हैं, तेरे अजाइबात को, तेरे इन सारे राजों को तू ही समझ सकता है।